नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल Green Phulwari में। दोस्तों, ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये आम के छिलकों से बनाया गया तरल Fertilizer है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको बनाना कैसे है और पौधों को कैसे देना है, आज के वीडियो में मैं आपसे ये शेयर करूँगा। इसलिए दोस्तों, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। दोस्तों, मैं अपने पौधों को घर पे ही बनाया गया Fertilizer देता हूँ। अगर आप भी गार्डनिंग करते हैं तो इस तरह से घर पर ही Fertilizer बना करके अपने पौधों को दे सकते हैं, जैसे आलू के छिलके का Fertilizer, प्याज के छिलके का Fertilizer और केले का छिलके का Fertilizer. दोस्तों, ये जो Fertilizer है हमारे पौधे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसे आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों, मैं इसी का यूज करता हूँ और आप देखिए मेरे पौधे में कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रहा है और देखिए मेरे पौधे कितने हेल्दी हैं। दोस्तों, आम के छिलके का Fertilizer बनाना बहुत ही आसान है। जैसा कि आम एक मौसमी फल है और इस समय गर्मी के मौसम में आम मार्केट में मिल जाता है। दोस्तों, इसके गुद्दे में जितने भी विटामिन्स होते हैं उससे कहीं ज़्यादा इसके छिलके में विटामिन्स होते हैं, जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके छिलके में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन होता है और साथ ही साथ बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे पौधे की ग्रोथ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के लिए भी बहुत ही मदद करते हैं। दोस्तों, इसका Fertilizer बनाने के लिए आपको डिब्बे में पानी भर लेना है। उस पानी में जितने भी छिलके हैं सबको डाल देना है। छिलके को डालने के बाद इसे आप तीन से चार दिन के लिए सेमी शेड एरिया में रख दें, ताकि आम के जितने भी छिलके के पोषक तत्व हैं सब पानी की वजह से मिल जाएं। ये देखिए दोस्तों, मैंने तीन दिन पहले ही आम के छिलके को पानी में डाल दिया था और आप देख सकते हैं यह जो हमारा Fertilizer है बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसके जितने भी पोषक तत्व हैं सब पानी में घुल गए हैं, आप देख सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से Fertilizer बनकर तैयार हुआ है। लेकिन दोस्तों, अभी यह पौधों को देने लायक नहीं हुआ है। अब क्या करना है दोस्तों, तो इसके पानी को छान करके अलग कर लेना है। दोस्तों, जब इसको छाने तो आप छन्नी से बिल्कुल मत छानिएगा, क्योंकि इसमें से गंदी सी स्मेल आती है। इसलिए दोस्तों आप इसे कपड़े से छानिएगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसके मुंह पर कपड़ा बांध दिया है और देखिए मैं इस तरह से इसके पानी को छान करके अलग कर ले रहा हूँ। ये देखिए, आपको भी इस तरह से इसके पानी को छान करके अलग कर लेना है। ये देखिए, देखिए कितना आसान तरीका है उसको छानने का। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसके पानी को छान करके अलग कर लिया है। लेकिन दोस्तों अब क्या करना है, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला करके इसे हम डाइल्यूट कर लेंगे। दोस्तों, आप जब भी कोई भी इस तरह से खाद बनाएं तो उसमें थोड़ा सा पानी मिला करके उसे डाइल्यूट कर लें। ये देखिए तो दोस्तों पानी कितना मिलाना है, वन इंटू टू का रेशियो मिलाना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसके जो कलर है थोड़ा सा हल्का हो गया है। दोस्तों, ये जो Fertilizer है बिल्कुल भी अब रेडी हो चुका है पौधों को देने के लिए। इसे आप अपने सही पौधों को दे सकते हैं। अगर आपने फूलों के पौधे लगाए हैं, सब्जियों के पौधे लगाए हैं या कोई पौधे लगाए हैं, यह सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, इसको देने का जो समय है, हफ्ते में एक बार देना है, डेली नहीं देना है। डेली देने से क्या होता है, पौधा ख़राब हो सकता है, इसलिए आप हफ्ते में एक बार दें।
और इसको देने के बाद आप कोई भी Fertilizer अपने पौधों को ना दें। दोस्तों, ये जो Fertilizer है पौधे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आपके पौधे में फ्लावरिंग नहीं हो रहा है, उसका ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रहा है, उसमें फल नहीं आ रहे हैं, तो उसके देने से आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छे से होगी और उसमें फ्रूटिंग और फ्लावरिंग भी अच्छे से होगा। दोस्तों, इस Fertilizer को देने से आपकी जो मिट्टी की उर्वरा शक्ति है वह भी बढ़ जाती है। मैं अपने सभी पौधों को इसी तरह का Fertilizer देता हूँ और मुझको इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है। दोस्तों, ये जो Fertilizer है बहुत ही बढ़िया Fertilizer है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। यह पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। देखिए, मैं अपने सभी पौधों को यही खाद देता हूँ और मुझको इसका रिजल्ट बहुत ही शानदार मिल रहा है। तो दोस्तों, इस तरह से आप भी घर पर ही बिल्कुल फ्री में अपने पौधे के लिए खाद बना सकते हैं, जिससे आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छे से होगी और उसमें फ्रूटिंग और फ्लावरिंग भी अच्छे से होगा। दोस्तों, अगर आपके पौधे की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रहा है, उसमें फ्रूटिंग और फ्लावरिंग अच्छे से नहीं हो रहा है, तो आप इस Fertilizer का यूज जरूर करिएगा। मैं इसी का यूज करता हूँ और आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे में कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रहा है। ये देखिए, मेरा गुड़हल का पौधा है, इसमें फ्लावरिंग कितने अच्छे से हो रहा है और देखिए मेरा पौधा कितना हेल्दी है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपसे फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।